Hello friends, आप सभी का welcome है मेरे YouTube channel Sunita's creative world में। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ Christmas Decoration आइडिया, बहुत ही ईजी और लास्ट मिनट में बनने वाली। सो फ्रेंड्स, I hope आप सभी को पसंद आएगी। सो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको लेना है तीन कलर के balloons, red, white and green, and air fill करने के लिए पंप। आपको पंप की हेल्प से Baloons पे एयर फिल कर लेनी है और इसे मीडियम साइज़ में आपको ब्लो करना है और उसके बाद में इसे नोट कर लेना है। तो इसी तरह आपको सारे Baloons पे एयर फिल कर लेना है। अब मैंने सारे Baloons को सेम साइज़ में फुला लिया है और अब हम बनाएंगे Baloons आर्च। उसके लिए मैंने यूज़ किया है Baloons आर्च मेकिंग स्ट्रिप और इसमें आपको दो होल मिल जाएंगे, छोटा और बड़ा। सबसे बड़े वाले होल में Baloons को डालना होता है और उसे छोटे होल की तरह शिफ्ट करना होता है जिससे वो लॉक हो जाता है। सो फ्रेंड्स, इसी तरह आपको वन बाय वन सारे Baloons को इस स्ट्रिप पे लगा देना है और ये स्ट्रिप्स काफ़ी बड़ी होती है, अराउंड फाइव मीटर्स, और बहुत ही easily forty to fifty rupees में आपको डेकोरेशन शॉप में मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, इसी तरह मैंने सारे Baloons को अटैच कर लिया है और इसमें होल बने होते हैं जिससे आप इसे वॉल पे भी बहुत ही आसानी से हैंग कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग अपनी Baloons की लेंथ रख सकते हैं। जितना भी आर्च आप बनाना चाहते हैं उतना बड़े आर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने एल शेप में इसे वॉल पे लगा लिया है और अब मैं यूज़ करने वाली हूँ सेंटा के स्टिकर्स। यहाँ पे मैंने थ्री डी सेंटा का स्टिकर यूज़ करने वाली हूँ। ये भी आपको किसी भी डेकोरेशन शॉप में बहुत ही ईजीली मिल जाएगी और इसे स्टिक करने के लिए मैं यहाँ पे डबल साइडेड टेप का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसे आपको इसे पीछे से लगा लेना है इस तरह से और इसकी स्टिकर को रिमूव करके आपको इसे वॉल पे स्टिक कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब मैं वॉल पे बनाने वाली हूँ Christmas Tree, जिसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ग्रीन गार्लैंड और ट्रांसपेरेंट टेप। आपको ट्रांसपेरेंट टेप की हेल्प से इस तरह से ग्रीन गार्लैंड को वॉल पे स्टिक कर लेना है और इस तरह से क्रिस क्रॉस करते हुए आपको वॉल पे ट्री बनाना है। ये बहुत ही इजी है, आपको सिर्फ वन बाय वन इसे क्रिस क्रॉस करते जाना है और आप जितना बड़ा ट्री बनाना चाहते हैं आप उतने साइज़ का गार्लैंड यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ एक ही गार्लैंड का इस्तेमाल किया है, आप चाहिए तो बड़ा ट्री बनाने के लिए दो से तीन गार्लैंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, अब हमारा ट्री बिल्कुल रेडी हो गया है और अब इसे डेकोरेट करेंगे हम इस ऑर्नामेंट से। ये भी आपको किसी भी डेकोरेशन शॉप में मिल जाएगी या आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी ऑनलाइन लिंक भी मिल जाएगी। सो, अब हमारा Christmas Tree बिल्कुल रेडी हो गया है वॉल पे और आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा भी लग रहा है। एंड फ्रेंड्स, ये सारे Christmas डेकोरेशंस के मटेरियल्स के लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों भी मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हैं या फिर उसके थ्रू भी परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अब हम यूज़ करने वाले हैं इस तरह का बैनर जो कि Christmas के लिए है। मैरी Christmas बैनर मैंने यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ और ये भी आपको बहुत ही ईजीली मिल जाएंगे। और इसके साथ में आपको एक मिलेगी स्ट्रिप्स जिसको आपको इस तरह से इस होल में डालते हुए इसे हैंग कर लेना है। और यहाँ पे मैंने दो पार्ट में इसे डिवाइड करके मैरी एंड Christmas करके इस तरह से मैं हैंग करने वाली हूँ। इसे भी हैंग करने के लिए आपको ट्रांसपेरेंट टेप का ही इस्तेमाल करना है। सो फ्रेंड्स, अब हमारा डेकोरेशन बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही ईजी है। और साथ ही मैं यूज़ करने वाली हूँ लाइटिंग। यहाँ पे मैंने लाइट्स का इस्तेमाल करी। आपको सिर्फ Baloons के आजू बाजू में इस तरह से लाइट्स को घुमा के इस पर लपेट लेना है और जितने भी Baloons है उनको इस लाइट से कवर कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब हमारा लाइटिंग भी कंप्लीट हो गया और आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। एंड फ्रेंड्स, I hope आप सभी को ये डेकोरेशन आइडिया पसंद आएगी और आप भी इस Christmas में इसे ज़रूर ट्राई करेंगे, बहुत ही कम खर्चे में और easy to make Christmas decoration idea. तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। And friends, wish you merry Christmas and new year. So bye bye and take care और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।